नमस्कार दोस्तों, जैस्री कृष्णा, आज हम इस वीडियो में लेकियाए हैं कामिका एकादसी वेर्थ कथा और इसका महत्व कामिका एकादसी का महत्व एक बार अर्जुन ने कहा, हे परभू, मैंने असाड मा के सुकल पक्स के देश यहनी एकादसी का सैरिस्तार वर्लन सुना आप, अब मुझे सर्वन मा के किर्षिन पक्स के एकादसी की कथा सुनाने की किर्प्या करें इस एकादसी का नाम क्या है? इसकी वीधी क्या है? इसमें किस देवता का पूजन होता है? इसका उपवास करने से मनुश्य को किस फल की प्राप्ती होती है? पगवान स्रीकृष्ण ने कहा, हे स्रेश्थिनूदर, मैं सर्वन मा की पवित्तर एकादसी की कथा सुनाता हूँ, जान पूर्वक शर्वन करो एक वारिस इकादसी की पावन कथा को विशम पिता महा ने लोग हित के लिए नारज जी से कहा था एक समय नारज जी ने कहा हे पिता महा आज मेरी शर्वन मा के किशन पक्स की इकादसी की कथा सुनने की इच्छा है आते आप इस एकादसी की वर्थ कथा विदी विधान सहित सुनाईए नारज जी की इच्छा को सुन पितामा विशम ने कहा हे नारज जी आपने बहुत ही सुन्दर पस्ताव किया है अब आप बहुत ध्यान पूर्वक इसे सरवन कीजिए सरवन मा के किशन पक्स की एकादसी का नाम कामिका एकादसी है इस एकादसी की कथा सुनने मात्र से ही वाजपे यकी फल की प्राप्ती होती है कामिका एकादसी की उक्वास में संकर, चकर, गदादारी भगवान विश्नु का पूजन होता है जो मनुश्य इस एकादसी को दूप दीप निवेद्दे आदी से भगवान विश्नु की पूजा करते हैं उन्हें गंगा सनान के फल से भी उत्तम फल की प्राप्ति होती है सुर्य ग्रेन और चंदर ग्रेन में कैदार और कृष्टेतर में सनान करने से जिस पुन्ने की प्राप्ति होती है वह पुन्ने कामिकाई कादसी के दिन भगवान विश्नु की बक्ति पूरुवक पूजा करने से प्राप्त हो जाता है भगवान विश्नु की श्रावन मा में बक्ति पुर्व पूजा करने का फल समुंदर और वन सहीत पिर्थवी दान करने के फल से भी ज़्यादा है, संसार में बगवान की पूजा का फल सबसे ज़्यादा है, आते हैं बक्ति पुर्व बगवान की पूजा नैक बन पाए, सर्वर मा के क्रिशन पक्स की एकामिका एक का देशी का उफवास करना चाहिए अब उसनों से युक्त बच्छडा सईत गोदान करने से जो फल प्राप्त होता है वह फल कामिका एकादशी की उफवास से मिल जाता है जो उत्तम दिवज सर्वर्मा के कृष्ण पक्स की कामिका एकादशी का उफवास करते हैं तथा स्था अगर्द अथा पापों में फुसे हुए मनुष्य को इनसे मुख्तिम के लिए का मिका एकादशी का वर्त करना चाहिए कामिका एकादश्य की उफवास से भी पाप नश्ट हो जाते हैं संसार में इस से अधिक आदिको को नरश्त करने वाला और कोई उपाई नहीं है हे नारजी श्यों भगवान ने अपने मुख से कहा है कि मनुश्यों को अध्यात्मिक विद्या से जो फल प्राप्त होता है उससे अधिक फल कामिका एकादसी का वर्त करने से मिल जाता है इस उपवास के करने से मिनुष्य को नय तो यमराज के दर्सन होते हैं नहीं नर्ग के कश्ट भोगने पड़ते हैं वह सवरक का दिकारी बन जाता है जो मिनुष्य इस दिन तुलसी दल से बक्ति पूरो भगवान विश्नु का पूजन करते हैं वे इस संसार में सागर में रह तो अभी जल से अलग रहता है तुलसी दल से बगवान सरी हरी का पूजन करने का फल एक बार सवरन और चार बार चांदी के दान के फल के बराबर है बगवान विश्नु रतन मोती मनी आदिया भूशनों के पेक्सा तुलसी दल से अधिक परशन होते हैं जो मनुश्य बेफ़ी निश्ट हो जाते हैं और सरी के सप्रस मातर से मनुश्य पवित्र हो जाता है तुलसी जी को जल से सनानग कराने से मनुश्चे की रातरीर जायरन कर देव्तान करते हैं उनके पुन्यों को लिखने में चित्तर गुप्त भी ऐसमर्थ है, एक आदसी के दिन जो मनुष्य भगवान के सामने दिपक जलाते हैं, उनके पित्तर सरों लोग में अमरत पान करते हैं, भगवान के सामने जो मनुष्य गी या तिल के तेल का दिपक जलाते हैं, उनको सुर् ब्रामन की मिल्ट्य हो गई अपने हाथों से मारे गए ब्रामन की क्रिया उस सतरिये ने करनी चाही प्रणतु पंडितों ने उसे क्रिया में सामिल होने से मना कर दिया ब्रामनों ने बताया कि तुम पर ब्रहमत्या का दोस है पहले प्रयाश्चित कर इस पाफ से मुक्त हो तब हम तुम्हारे घर भोजन करेंगे इस परस्त्री ने पूछा कि इस पाफ से मुक्त होने के क्या हुपाए है तो ब्रामनों ने बताया कि सरवर मा के प्रिष्जन पक्स के कादाशी को बhakti बाफ से बूगांसरी दर का वर्ट कर पूजन करा के सहदाक्षिना के साथ अशिर्वात प्राप्थ करने से इस पाफ से मुक्ति मिलेगी पंडितों के बता हुए तरीके परवर्थ करने वाली रात में ही बगवांशरी दर ने स्त्रीय को दर्शन देकर कहा कि तुम्हें भरम हत्या के पाफ से मुक्ति मिल गई है इस वर्थ के करने से भरम हत्या अदिके सभी दूस्पाप नश्ठ हो जाते हैं और हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो कोमेंट में जैसरी विश्णू अच्छे लिखें और वीडियो को लाइक करें जैसरी किस्णा